Episode नौ। नाजुक एक best online earning लकी प्रॉमिस कहानी। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार का प्रभाव बढ़ता गया, उन्हें अपने Episode नौ। नाजुक बॉन्ड्स। एक best online earning लकी प्रॉमिस कहानी। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार का प्रभाव बढ़ता गया, उन्हें अपने प्रभाव का विस्तार करने और और भी अधिक ऊंचाइयों तक पहुँचने के नए अवसरों का सामना करना पड़ा। मार्क, लिसा, एमिली और डेविड ने सकारात्मक परिवर्तन लाने में सहयोग और समुदाय की शक्ति को पहचाना। उन्होंने समान विचारधारा वाले व्यक्तियों और संगठनों के साथ साझेदारी की तलाश की, जटिल चुनौतियों से निपटने और सार्थक प्रगति के लिए अपने संसाधनों और विशेषज्ञता को एकत्रित किया। चाहे वह चैरिटी कार्यक्रमों का आयोजन करना हो, जागरूकता अभियान शुरू करना हो या नीतिगत बदलावों की वकालत करना हो, मोंटगोमरी परिवार ने अपनी आवाज़ उठाने और दुनिया में बदलाव लाने के लिए अपने सामूहिक मंच का लाभ उठाया। उनके प्रयासों पर किसी का ध्यान नहीं गया, क्योंकि उन्होंने सामाजिक भलाई में अपने योगदान के लिए ध्यान और प्रशंसा अर्जित की। उन्हें सम्मेलनों में बोलने के लिए आमंत्रित किया गया, मीडिया आउटलेट्स में दिखाया गया और उनके परोपकारी प्रयासों के लिए पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। हालाँकि वे पहचान के सामने विनम्र बने रहे, लेकिन उन्होंने उन मुद्दों पर प्रकाश डालने के लिए अपने मंच का उपयोग करने के महत्व को भी समझा, जिन्हें अक्सर नजरअंदाज कर दिया जाता था। अपने वकालत कार्य के अलावा मोंटगोमरी परिवार ने अपने ऑनलाइन उद्यमों में नवाचार और विविधता लाना जारी रखा। उन्होंने नवीकरणीय ऊर्जा, टिकाऊ फैशन और डिजिटल कल्याण जैसे उभरते उद्योगों में नए व्यावसायिक अवसरों की खोज की। रणनीतिक निवेश और साझेदारी के माध्यम से उन्होंने खुद को इन उभरते क्षेत्रों में अग्रणी के रूप में स्थापित किया, नवाचार को बढ़ावा दिया और स्थिरता, सामाजिक जिम्मेदारी और नैतिक व्यावसायिक प्रथाओं के प्रति अपनी प्रतिबद्धता में उदाहरण पेश किया। जैसे ही उन्होंने नए क्षेत्र में प्रवेश किया, मोंटगोमरी परिवार अखंडता, प्रामाणिकता और करुणा के अपने मूल्यों पर कायम रहा। वे समझते थे कि बड़े प्रभाव के साथ बड़ी जिम्मेदारी भी आती है और वे सकारात्मक बदलाव के लिए अपने मंच का उपयोग करने के लिए प्रतिबद्ध थे। और चूँकि वे आशावाद और दृढ़ संकल्प के साथ भविष्य की ओर देख रहे थे, वे जानते थे कि आगे चाहे कितनी भी चुनौतियाँ क्यों न हो, वे एक परिवार के रूप में दुनिया को भावी पीढ़ियों के लिए एक बेहतर जगह बनाने के अपने साझा मिशन में एकजुट होकर उनका सामना करेंगे। मोंटगोमरी परिवार की अपनी ऑनलाइन उपस्थिति का उपयोग भलाई के लिए करने की यात्रा निरंतर विकसित होती रही। प्रत्येक सदस्य ने अपने संबंधित क्षेत्रों में सकारात्मक प्रभाव डालने के नए तरीके खोजे। मार्क ने स्थिरता और उद्यमिता में अपनी विशेषज्ञता का लाभ उठाते हुए पर्यावरण अनुकूल प्रथाओं को अपनाने में छोटे व्यवसायों का समर्थन करने के लिए एक पहल शुरू की। मेंटरशिप कार्यक्रमों, कार्यशालाओं और अनुदानों के माध्यम से उन्होंने उद्यमियों को अपने संचालन में मुख्य मूल्य के रूप में स्थिरता को अपनाने के लिए सशक्त बनाया, यह प्रदर्शित करते हुए कि लाभप्रदता और पर्यावरणीय प्रबंधन साथ साथ चल सकते हैं। मार्क ने उन नीतियों की वकालत करने के लिए नीति निर्माताओं और उद्योग जगत के नेताओं के साथ भी सहयोग किया, जो टिकाऊ व्यावसायिक प्रथाओं को प्रोत्साहित करती हैं और अधिक परिपत्र अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देती हैं। लिसा ने अपने इंट और मोर्टार स्टोर की सफलता से प्रेरित होकर स्थानीय कारीगरों का समर्थन करने और निष्पक्ष व्यापार प्रथाओं को बढ़ावा देने के लिए अपने प्रयासों का विस्तार किया। उन्होंने दुनिया भर से नैतिक रूप से प्राप्त उत्पादों का एक संग्रह तैयार किया, यह सुनिश्चित करते हुए कि प्रत्येक वस्तु का उत्पादन इस तरह किया जाए कि लोगों और ग्रह दोनों का सम्मान हो। लिसा ने अपने मंच का उपयोग बाल श्रम, लैंगिक समानता और आय असमानता जैसे मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाने, हाशिए पर रहने वाले समुदायों के सामने आने वाली चुनौतियों पर प्रकाश डालने और प्रणालीगत परिवर्तन की वकालत करने के लिए भी किया।
एमिली और डेविड ने प्रभावशाली और सामग्री निर्माता के रूप में अपने मंच का लाभ उठाते हुए युवा लोगों को सशक्त बनाने और सकारात्मक सामाजिक परिवर्तन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से पहल की एक श्रृंखला शुरू की। उन्होंने मानसिक स्वास्थ्य, विविधता और समावेशन और युवा सशक्तिकरण जैसे मुद्दों पर काम करने वाले संगठनों के साथ साझेदारी की, अपने संदेशों को बढ़ाने और कार्रवाई करने के लिए अपने दर्शकों को संगठित करने के लिए अपने मंच का उपयोग किया। एमिली और डेविड ने डिजिटल साक्षरता और जिम्मेदार ऑनलाइन व्यवहार को बढ़ावा देने, अपने अनुयायियों को डिजिटल कल्याण और साइबर सुरक्षा के महत्व के बारे में शिक्षित करने के लिए भी अपने मंच का उपयोग किया। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार के प्रयासों को गति मिली, उन्होंने खुद को सकारात्मक बदलाव के लिए बढ़ते आंदोलन में सबसे आगे पाया। उन्होंने दूसरों को अपने प्लेटफॉर्म का उपयोग भलाई के लिए करने के लिए प्रेरित किया और दिखाया कि एक साथ काम करके व्यक्ति दुनिया पर सार्थक प्रभाव डाल सकते हैं। और जब उन्होंने आशा और दृढ़ संकल्प के साथ भविष्य की ओर देखा तो उन्हें पता था कि उनकी यात्रा अभी खत्म नहीं हुई है, लेकिन उन्होंने आत्मविश्वास के साथ इसका सामना किया, यह जानते हुए कि उनमें अपने और आने वाली पीढ़ियों के लिए एक उज्जवल भविष्य बनाने की शक्ति है। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार की पहल ने जोर पकड़ा, उन्होंने व्यवसायों, नीति निर्माताओं और कार्यकर्ताओं सहित हितधारकों की एक विस्तृत श्रृंखला का ध्यान आकर्षित किया। उनके सहयोगात्मक दृष्टिकोण और नवीन समाधानों ने उन लोगों से प्रशंसा और समर्थन प्राप्त किया जिन्होंने अधिक टिकाऊ और न्यायसंगत दुनिया के लिए अपना दृष्टिकोण साझा किया। मार्क ने खुद को दुनिया भर के सम्मेलनों और कार्यक्रमों में बोलने के लिए आमंत्रित किया, जहां उन्होंने स्थिरता और उद्यमिता में अपनी अंतर्दृष्टि और अनुभव साझा किए। बड़े पैमाने पर सकारात्मक बदलाव लाने के लिए अपनी विशेषज्ञता का लाभ उठाते हुए वह अपने व्यवसाय मॉडल में पर्यावरण और सामाजिक जिम्मेदारी को एकीकृत करने वाली कंपनियों के लिए एक पसंदीदा सलाहकार बन गए। मार्क ने जलवायु परिवर्तन और संसाधन की कमी जैसी गंभीर पर्यावरणीय चुनौतियों के समाधान के लिए नई तकनीकों और समाधानों का पता लगाने के लिए शैक्षणिक संस्थानों और अनुसंधान संगठनों के साथ भी सहयोग किया। निष्पक्ष व्यापार और नैतिक उपभोग को बढ़ावा देने के लिसा के प्रयास उन उपभोक्ताओं को पसंद आए जो अपने क्रय निर्णयों के सामाजिक और पर्यावरणीय प्रभाव के प्रति तेजी से जागरूक हो रहे थे। उनका स्टोर नैतिक खरीदारों के लिए एक केंद्र बन गया, जिन्होंने उनकी सोर्सिंग प्रथाओं की पारदर्शिता और अखंडता की सराहना की। लिसा ने अपने मंच का उपयोग आपूर्ति श्रृंखला में अधिक पारदर्शिता और जवाबदेही की वकालत करने के लिए भी किया और कंपनियों से अपने संचालन में मानवाधिकारों और पर्यावरण संरक्षण को प्राथमिकता देने का आग्रह किया। मानसिक स्वास्थ्य और डिजिटल साक्षरता जैसे मुद्दों पर एमिली और डेविड के वकालत कार्य ने बातचीत को बढ़ावा दिया और उनके साथियों और अनुयायियों के बीच जागरूकता बढ़ाई। उन्होंने मानसिक स्वास्थ्य जागरूकता और सहायता सेवाओं को बढ़ावा देने, कलंक को तोड़ने और मानसिक बीमारी के बारे में खुली बातचीत को प्रोत्साहित करने के लिए अभियान और कार्यक्रम आयोजित किए। एमिली और डेविड ने डिजिटल कल्याण और ऑनलाइन सुरक्षा पर कार्यशालाएं और प्रस्तुतियां देने के लिए स्कूलों और युवा संगठनों के साथ भी सहयोग किया, जिससे युवाओं को डिजिटल दुनिया को जिम्मेदारी से और सुरक्षित रूप से नेविगेट करने के लिए सशक्त बनाया गया। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार का प्रभाव बढ़ता गया, वे दुनिया में सकारात्मक प्रभाव डालने के अपने मिशन के प्रति प्रतिबद्ध रहे। वे समझते थे कि परिवर्तन रातों रात नहीं होगा, लेकिन वे एक एक कदम आगे बढ़ते रहने के लिए दृढ़ थे। और जब वे आशावाद और दृढ़ संकल्प के साथ भविष्य की ओर देख रहे थे, तो वे जानते थे कि वे अपनी यात्रा में अकेले नहीं थे, कि उनके समर्थकों और सहयोगियों का एक समुदाय उनके साथ खड़ा था, जो एक उज्जवल और अधिक टिकाऊ भविष्य की दिशा में मिलकर काम करने के लिए तैयार था। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार का प्रभाव बढ़ता गया, उन्होंने प्रणालीगत परिवर्तन लाने में सहयोग और गठबंधन निर्माण के महत्व को पहचाना। उन्होंने अन्य संगठनों, गैर सरकारी संगठनों और जमीनी स्तर के आंदोलनों के साथ साझेदारी बनाई, जिन्होंने वैश्विक स्तर पर जटिल चुनौतियों से निपटने के लिए अपने संसाधनों और विशेषज्ञता को एकत्रित करते हुए अपने मूल्यों और लक्ष्यों को साझा किया।
मार्क, लिसा, एमिली और डेविड विभिन्न पहलों और अभियानों के लिए राजदूत बन गए, जिन्होंने महत्वपूर्ण संदेशों को बढ़ाने और समर्थन जुटाने के लिए अपनी आवाज और मंच प्रदान किए। उन्होंने नीतिगत निर्णयों और कॉरपोरेट प्रथाओं को प्रभावित करने, पर्यावरण संरक्षण, निष्पक्ष श्रम मानकों और डिजिटल अधिकारों पर मजबूत नियमों की वकालत करने के उद्देश्य से वकालत प्रयासों में भाग लिया। अपनी सामूहिक कार्रवाई के माध्यम से उन्होंने सभी के लिए अधिक न्यायसंगत और टिकाऊ भविष्य को आकार देने में जमीनी स्तर की सक्रियता की शक्ति का प्रदर्शन किया। उनके प्रयासों ने नीति निर्माताओं और प्रभावशाली लोगों का समान रूप से ध्यान आकर्षित किया, जिससे हाई प्रोफाइल पहल और परियोजनाओं पर सहयोग करने के लिए निमंत्रण मिला। उन्हें मीडिया आउटलेट्स में दिखाया गया और सामाजिक और पर्यावरणीय न्याय में उनके योगदान के लिए पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। हालांकि वे मान्यता के सामने विनम्र बने रहे, लेकिन उन्होंने उन लोगों की वकालत करने और समाज में जारी अन्याय पर प्रकाश डालने के लिए अपने मंच का उपयोग करने के महत्व को भी समझा। जैसे जैसे उन्होंने अपना वकालत का काम जारी रखा, मोंटगोमरी परिवार ईमानदारी, प्रामाणिकता और करुणा के अपने मूल्यों पर कायम रहा। उन्होंने माना कि उनकी यात्रा व्यक्तिगत प्रशंसा या उपलब्धियों के बारे में नहीं थी, बल्कि दूसरों के जीवन में सार्थक बदलाव लाने और भावी पीढ़ियों के लिए सकारात्मक विरासत छोड़ने के बारे में थी। और जब वे आशा और दृढ़ संकल्प के साथ भविष्य की ओर देख रहे थे, तो उन्हें पता था कि अभी भी बहुत काम किया जाना बाकी है, लेकिन वे सभी के लिए एक बेहतर दुनिया बनाने की अपनी साझा प्रतिबद्धता से एकजुट होकर आने वाली चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार थे। अगले एपिसोड में दिलचस्प कहानी क्रमशः। Prosperous team.